नमस्कार दोस्तो इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि मुल्मिन सिरप का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है। आवर ओल स्वास्थि को अच्छा बनाए रखने के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि मुल्मिन सिरप का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है और किन व्यक्तियों को डॉक्टर मुल्मिन सिरप को लेने की सला दे सकते हैं। मात्रा में विटामिन्स और मिनरल्स की आवश्चक्ता होती है। इसलिए ज्यादा एक्सरसाइस करने वाले व्यक्तियों या जिम जाने वाले व्यक्ति भी विटामिन्स और मिनरल्स की कमी को पूरा करने के लिए मुल्मिन सिरप को ले सकते हैं। जो व्यक्ति बाहर का खाना ज्यादा खाते हैं। को लेने की सला दे सकते हैं। कोई बीमारी की रिकवरी प्रोसेस को तेज करने के लिए और ज्यादा लंबे समय तक बीमार रहने की वज़ा से यदी आपके शरीर में कमजोरी आ गई है। तो ऐसी कंडीशन में शरीर की कमजोरी को दूर करने के लिए भी डॉक्टर मुल्मिन सिरप को लेने की सला दे सकते हैं। जिन व्यक्तियों को भूख कम लगती है। ऐसे व्यक्तियों में भी विटामिन्स की कमी बहुत जल्दी होती है। शरीर की इम्मूनिटी को बढ़ाने के लिए भी डॉक्तर मुल्मिन सिरप को लेने की सला दे सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति की पेट या आंतों की कोई सरजरी हुई है, तो ऐसे व्यक्तियों में भी नुट्रिशन की कमी हो सकती है. इसके अलावा जो व्यक्ति शराब का सेवन ज्यादा करते हैं. ऐसे व्यक्तियों में भी नुट्रिशन की कमी बहुत जल्दी होती है. इसलिए शर आपका ज्यादा सेवन करने वाले व्यक्तियों को भी डॉक्टर मुल्मिन सिरप को लेने की सला दे सकते हैं। मुल्मिन सिरप शरीर में कमजोरी की समस्या को दूर करती है और शरीर में एनरजी के लेवल को बढ़ाती है। इसके अलावा मुल्मिन सिरप शरीर में खून की कमी होने से भी बचाव करती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की मुल्मिन सिरप को कैसे लेना रेकमेंड़ होता है मुल्मिन सिरप को खाना खाने के बाद लेना रेकमेंड़ होता है मुल्मिन सिरप को खाली पेट लेने से पेट दर्ध होना या उल्ती आने का मन होना आधी साइड इफेक्ट्स हो सकते है आम तौर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर 5 मिलिलीटर मुल्मिन सिरप को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। परा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। या कोई फिक्स नहीं होता है क्योंकि मुल्मिन सिरप एक हेल्थ सप्लिमेंट है। अगर आपकी डाइट में नुट्रिशन की कमी है तो आप मुल्मिन सिरप को तब तक ले सकते हैं। जब तक आपकी डाइट से नुट्रिशन की कमी पूरी न हो जाए। आप अपने शरीर में नुट्रिशन की कमी को कच्चे फलों, सबजियों, सलाद, दूध, दही, काजू, बादाम वा अन्य ड्राइ फ्रूट्स का सेवन परियाप्त मात्रा में करके भी कर सकते हैं। यदि आपके डॉक्टर ने मुल्मिन सिरप को लेने की सलाह दी है, तो आपको मुल्मिन सिरप को डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे मुलमिन सिरप एक बहुत ही सुरक्षित दवा है और ज्यादातर व्यक्तियों में मुलमिन सिरप की वज़ा से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में मुल्मिन सिरब की वज़ा से कुछ side effects हो सकते हैं। जैसे उल्टी आने का मन होना, मुँ का स्वाद खराब होना, पेट दर्ध होना, दस्त होना या कब्स होना आधी side effects मुल्मिन सिरब की वज़ा से हो सकते हैं। मुल्मिन सिरब की वज़ा से ये side effects सभी व्यक्तियों में नहीं होते हैं. केवल कुछ percent व्यक्तियों में इन side effects को notice किया गया है. मुल्मिन सिरब को recommended dose से ज्यादा dose में लेने पर मुल्मिन सिरब की वज़ा से side effects होने का जोखिम अधिक हो जाता है. इसलिए आपको मुल्मिन सिरब को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए. मुल्मिन सिरब को लेने के बाद पेशाप का रंग पीला हो सकता है. जो की एक सामान्य बात है. और यह कोई नुकसान दायक नहीं होता है. अब हम discuss करेंगे कि मुल्मिन सि सिरब को लेने से पहले बोतल को अच्छी तरह से हिला लेना चाहिए. ताकि दवा अच्छी तरह से मिक्स हो जाए. मल्टी विटामिन कैपसूल या सिरब प्राकृतिक खाद्य पदार्थों जैसे कच्चे फलों या सबजियों से मिलने वाले विटामिन्स और मिनरल्स की बर दाबरी नहीं कर सकते हैं. मल्टी विटामिन कैपसूल या सिरब को तभी लेना चाहिए. जब बहुत ही जरूरी हो या डॉक्टर ने मल्टी विटामिन कैपसूल या सिरब को लेने की सलाह दी हो. मुल्मिन सिरब का डॉक्टर की सलाह के बिना लंबे समय तक सेवन पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी नुट्रिशन की आवश्चक्ता अधिक होती है। लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान मल्टी विटामिन्स को कम या ज्यादा मात्रा में लेने पर बच्चे की सेहत प्रभा हो सकती है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को मुल्मिन सिरब को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना چाहिए। अगर आप पहले से ही कोई मल्टी विटामिन दवा ले रहे हैं तो मुल्मिन सिरब को लेने से पहले डॉक्टर से मुल्मिन सिरप एक मल्टी विटामिन सिरप है, जो आपके स्वास्थे को बहतर बनाने में मदद करती है. विटामिन्स ना तो वजन को बढ़ाते हैं और नहीं वजन को घटाते हैं, इसलिए मुल्मिन सिरप आपके शरीर के वजन को नहीं बढ़ाती है. विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका मुलमिन सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं